हेलो टू एवरीवन, कैसे हैं आप सब? फेस्टिवल्स आ रहे हैं तो उसमें हम लोग मिठाइयाँ लाते हैं और घर पर भी बनाते हैं। तो चलिए घर पर बहुत ही आसानी से बनाते हैं टेस्टी और आसान सी मिठाइयाँ, जिसके लिए मैंने लिया है चीनी। चीनी है 200 ग्राम, नारियल का बुरादा लिया है वो है 250 ग्राम और 250 एम एल मैंने दूध लिया है, 2 चम्मच घी है और ये मैंने लिया है इलायची पाउडर। आप इसी क्वांटिटी में लीजिए, अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो ऐसे ही आप बढ़ा सकते हैं। अब हमें लेनी है बड़ी कढ़ाई और उसमें जो मिल्क है वो डाल देना है। कढ़ाई गर्म थी इसलिए पूरा दूध अच्छे से एकदम उसमें उबलने लगा। ये देखिए, अब थोड़ी देर तक इसको चढ़ा कर रखिए, ऐसे ही बॉयल करने लगेगा। ये देखिए एकदम अच्छे से बॉयल हो रहा है और ये एकदम फुल क्रीम मिल्क है। अब इसमें हम लोग डाल देंगे चीनी। चीनी को अच्छे से करेंगे मिक्स। ऐसे ही थोड़ी देर के लिए हमें इसको मिक्स करना है। देखिए हमारे दूध में कैसे पूरी क्रीम बाहर आ रही है। इससे हमें मिठाई में खोए की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और दूध से ही बहुत अच्छी मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। ये देखिए ये दूध फटा नहीं है, आपको दूध फटा लग रहा है, वो पूरी क्रीम है दूध की। अब बस इसमें हमें डाल देना है नारियल का बुरादा पूरा और उसे अच्छे से करना है मिक्स। ऐसे ही इसे अच्छे से मिक्स करके हमें इसे प-, पकाना है, धीमे गे-, आंच पर इसे पकाना है। अब इसकी थोड़ी सी आंच तेज़ कर दीजिए और बस ये देखिए ऐसे इसे पकने दीजिए। बस 2 से 3 मिनट इसे ऐसे ही अच्छे से पकाना है और फिर इसमें थोड़ा सा घी डालना है ताकि ये उसमें चिपके नहीं, अच्छे से एकदम बढ़िया सी हमारी मिठाई बनकर तैयार हो जाए। अब इसमें डालना है इलायची पाउडर और उसको करना है मिक्स। इलायची पाउडर से टेस्ट और खुशबू दोनों बहुत अच्छे आएंगे। इसे ऐसे ही मिक्स करना है और तेज़ आंच में इसे 2 से 3 मिनट के लिए छोड़ देना है। 2 से 3 मिनट में ये तेज़ आंच में रहेगा तो जल्दी से ये सूख जाएगा। ये देखिए एकदम अच्छे से ये सूख गया है। इसे थोड़ा सा और पकाना है। बस ये देखिए हमारी मिठाई एकदम बढ़िया से तैयार हो गई है। इसे आप नारियल बर्फ़ी बोलिए या कोपरा पाक बोलिए, गुजराती में इसे खोपरा पाक बोलते हैं और ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। बस हमारी मिठाई तैयार है। अब आप इसे किसी भी प्लेट में डालकर अच्छे से सेट कर लीजिए। आपको नीचे घी लगाने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें घी पड़ा हुआ है तो ये चिपकेगा भी नहीं और आसानी से निकल आएगा। ये देखिए बस इसको अच्छे से इसमें कर लेना है सेट। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। इस रक्षाबंधन पर आप घर पर मिठाई बनाइए और अपने भाइयों को एकदम शुद्ध वाली मिठाई खिलाइए। बस अब इसे चाकू से आप कट कर लीजिए, पीसेस में अच्छे से कट कर लीजिए।
आप अगर चाहें तो इसके और भी पतले पीसेस कर सकते हैं। इस रेसिपी को ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ अपने लोगों में शेयर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब इसके ऊपर से मैं ऊपर बादाम लगा रही हूँ। आप चाहें तो कोई भी इसमें पिस्ता, काजू आप लगा सकते हैं। ये देखिए हमारी मिठाई बनकर तैयार हो गई है। बस ये देखिए अभी चिपक भी नहीं रही है और आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनी है। अपने भाइयों के लिए स्पेशल मिठाई बनाइए और अपने भाइयों को खिलाइए। Thank you so much for watching.